भोजन किसी भी समाज संस्कृति और इसी भोगुलिक प्रस्तियों में रहने वाले लोगों के भरण पोसर और जीवन यापन का एक प्रमुकादार है और इनी विसम भोगोलिक परिस्टियों में जो उगने वाले अनाज हैं यहां के विशिष्ट विंजनों के पौश्टिकता के साथ-साथ उसके स्वाद को भी रजीज मनाते हैं यही कारण है कि उत्राखंड भी अपने प्राकर्टिक सौंदेरे के लावा यहां के पौश्टिक विंजनों के लिए भी जाना जाता है और उत्राखंड के इनी परंपरिक भोजन और यहां मौझूद जो सुदूरवर्ती पहाड़ी इलाकों की जो संस्कृति हैं यह भोजन यहां के रहन सेन और यहां के खान पान को दरसाते हैं वस्ट उत्राखंड के जो दोनों मंडल यानि कुमाओ और गड़वाल में कुछ भोजन में हैं वो भिन्नता दिखाय देते हैं लेकिन बहुत सा ऐसे भोजन हैं जो एक समानी है यहां मौजूद जो भोजन हैं वो मौसम के आधार पर होते हैं जिसे तिल के लड़ू होते हैं मनवे की रोटी होती हैं यहां मसरदियों में खाते हैं मही चांज, जंगोरा यह गर्मियों में खाय जाते हैं तो यहां उने वाले जो भोजन हैं उनके बारे में आज हम आपको विस्षित जानकारी देंगे जिसमें सामिल है आपके गड़वाली वेंजन जैसे चौसा, जोली, घहत के पराठे, फाणू, काफुली, भीवानी और कुमाओ के जैसे आलू, गुटके, डबके, थत्वानी, क पिठाई, आटे की खीर, जहंबूरी की खीर, चमचूडा, आदी, इनके बारे में भीवाज हम आपको विस्षित तोर पर जानकारी देंगे, तो शुरू करते हैं इस वीडियो को अलू काइज़न, तो सुरुवात करते हैं उत्राखंट के लोगपरिया भोजन से, और सबसे पहले आता है अलू का गुटका, देखो अलु का गुटका, उत्राखंड के कुमा और गडवाल दोनों जोगों ही बड़े चाउ से खाय जाता है। अब बात करते हैं काफुली और कफा की तो उत्राखंड के जो परंपरिक भोजन है, ये गडवालियों का है काफुली तो सर्दियों में ये विसे तोर पर खाया जाता है क्योंकि ये गरम बताया जाता है कि भोजन काफी करम होता है। तो जो सर्दियों की पत्ति होगी है मैथी होगी उनके छीलकों करके ये काफुली बनाया जाती है। और उत्राखंड की खाशत यह है कि यहां जो विसे तोर पर जो विनजन बना जाते है काफी विनजन लोही की कड़ाई पर ही बना जाता है। जिससे कहते हैं कि इसके स्वाद में और निखार आजाता है वहीं इसका जो रंग है वो और निखर कर बाहर आते हैं इसके बाद बात करते हैं फानु की तो फानु कड़वाल छित्र का एक प्रमुकाहार है और इसे बनाने में कुछ ज्यादा टाइम लगता नहीं है तो इसे तो पर यह कड़वाली इलाकों के जो काफी सुदूर बढ़ती इलाके हैं वहां पर खाया जाता है लेकिन आप काफी लोग इसको जो निचले जो इस तरतराइर के छेतर हैं वहां भी लोग इसे खाना पसंद करते हैं तो फानु के साथ साथ ये स्वाद में भी बड़ा ला करते हैं यह काफी विस्स तोर पर इकाय जाता है काफी लोग इसे पसंद करते हैं यह अज दिया जाता है उसके बार से रोटियों के अंदर जो मंडवे बेसिकली होती है उसको अंदर भरकर ये गहत कर ये पराठे बनाए जाते हैं कई लाकों में इसे घी के साथ सर्वू भी करते हैं घी के साथ इसके ओपर जो कोटिंग करते हैं तो पराठे के रोप में भी इसका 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 माल होता है और जो अचार घी इसके साथ भी लोग ख घाए जाता है इसका सरदियों में नहीं तो इसके उजिए नहीं रहीं है एक उनाजी कर वहius तो टौकर ताहिक उध्याविवर्य sits भी इसका अंदाजा लग जाए कोदे की रूटी के बाद करते हैं बाडी की और यार बाडी भी जो उत्राखंड का एक लोग पर यह व्यंजन है और यह आटे घी और गुड़े इन सब के मिलाकर बनाए जाता है कई जो वो तो बाडी को एक दो मसालेदार यानि नमकीन होता है सवाद में बाडी और काफी देर तक इसे एक पतीले या लोही की कड़ाई में रखा जाता है और काफी देर तक हिलाने के बाद ता कि इससे यह पतला हो जाए और इसके सवाद में भी निकारा जाता है और यह ना सिर्थ स्वाद की में लजीज है बलकि स्वास्टे के लिए बनाए जाता है आम जंद जीवन हैं ये लोग काफी तौर पर इसे खाता है ये भी गरम होता है तो सर्दियों में लोग इसे खाना काफी पसंद करते हैं तो इसमें क्या करते हैं कि बिच्छू घास जो होता है करणाली की घास उसे गरम पानी में उबालते हैं उसके बाद इस का जो अस्थित तो है वो खोता जा रहा है तो कंडली के साथ काफी कम देखने को मिलता है अभी बात करते हैं उत्राखन के एक ऐसे लजीज भोजन की जो बेटियां होती है जब अपने माई के से सफुराल की तरफ जाती है तो बनाए जाता है और उन्हें विसेज तोर पर दि मिलते हैं तो इसमें गूर के साथ गूर की चासन के साथ आटे को दूंता जाता है उसके जो तेल में इसे फिर बनाए जाता है और यह साथ में काफी लजीज होता है और यह पैचान भी होता है उत्राखन के जोहारं के तो हर जोहार या साधी भी हमें तो ही आपको खाने को म कर आपको दिया जाए मिठे के बात होगे अब बात करता है चैसु की और चैसु जो चैसा भी कहता है हमारी यहां इसे काफी पसंद किया जाता है लोग भी भी काफी लोग इसे खाते हैं बनाना भी से काफी आसान है जल्दी बन जाता है और इसमें क्या होता है जो मसूर उरच की दाल होती है उसे बारी को पिसा हुआ होता है उससे जब काफी देर तक हमने तूर्फीचोड़ी अभी हम थोड़ी देर पहले आनरे गुड़कों के बात करेक्ट जिसमें आलू को उबाला जाता है उसके बाद आलू के गुटके बना जाते हैं लेकिन आलू की ठीचोड़ी में उल्टा है इसमें जो कच्चा आलू होता है उसको जो आपके घरों में सिल्वटे होते हैं युसे थीचटर से उबाल कर और मसाले मसाले डाल कर काफी देर तक पकाय lahi सब्सक्राइब तो आप जब उत्राकंड के लोग अभी से खाते है तो आप जब उत्राकंड यां यानि जो आपके केले से बनाये जाते हैं गुलगले स्वाद में जो धीस तुहार त्रमे करज़ होता है विसे स्थार इस तो पर इस Nous भी पूराज शाम इर जाता है तो इसके बात करते ला के पौकड़ की तो दाल पकोलन का जो उत्राखंद की संस्कृति, समाज और त्योहार में काफी विशी संभायत वैंद है, और बिना दाल के पकोड़े का, उत्राखंद का सूना सूना माना जाता है, तो इसे काफी पसंद क्या जाता है और आपको अभी भी इस उत्राखंड के कई लाकों में इसे देखने को मिलेगा, हमारे गुरों में भी इसे काफी बनाया जाता है इसके इलावा जो है कडी भात जिसे कई जुगों मेरे लागे में तो इसे कुलियों कहते हैं जिसे चमोली के लाकों में इसे च्छासाग भी का जाता है और यह भी उत्राखंड के भीडियों के हस अधिक लोग प्रियया है, और बहुत लिदी यह बन जाता है और काफी लोग इसे खाना पसंद करते हैं कि कुछ खास जो परंप्रिक पक्वान थे उनके बारे मैं आपको बताया और अगली जो वीडियोज होगी कोशिस करेंगे कि आपको जो ये पक्वान है उन्हें बना कर एक बार वीडियो के माध्यम से दिखाए हुझे कि कैसे इने बनाया जाता है और कैसे इनका स्वाध होता है बनाकर आपको वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा तो ये थे उत्राखन के पक्वान उत्राखन और उत्राखन की संस्कृति से जुणने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें जुड़े वी गड़वाली से जुड़े अपकी संस्क्रती से